surendra mohan pathak का नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है, इसलिए जब उनकी आत्मकथा न बैरी न कोई बेगाना मेरे हाथ में आई तो बहुत उत्सुकता के साथ मैंने पढ़ना शुरू किया। जिस लेखक को जासूसी उपन्यास लिखते हुए साठ साल का समय हो चुका हो, जाहिर है उसकी आत्मकथा सिर्फ उसकी अपनी कथा नहीं हो सकती। मेरी दिलचस्पी इसमें थी कि आखिर उनकी इस आत्मकथा में ऐसा क्या होगा। किसी भी बड़े लेखक की आत्मकथा हम इसलिए पढ़ते हैं कि हमें उससे कुछ प्रेरणा हासिल हो। एक जासूसी उपन्यास लेखक, जिसको हिंदी में लुगदी साहित्य कहा जाता रहा है, वैसे लेखक की आत्मकथा से मुझे क्या प्रेरणा मिल सकती है। लेकिन यकीन, लेकिन सच बताऊं, आप यकीन नहीं करेंगे, हाल के बरसों में शायद ही किसी बड़े लेखक की आत्मकथा ने मुझे इतना प्रभावित किया हो या इतना प्रेरित किया हो जितना सुरेंद्र मोहन पाठक की इस आत्मकथा ने किया है। सुरेंद्र मोहन पाठक की इस आत्मकथा में जो सबसे बड़ी बात प्रभावित करती है और वह आज के सभी लेखकों को ध्यान रखनी चाहिए कि जिस लेखक ने उन्नीस सौ उनसठ में लेखन की शुरुआत की, उस लेखक को एक बड़े लेखक के रूप में स्थापित होते होते करीब बीस साल लग गए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस बीस साल के दौरान न उन्होंने हौसला छोड़ा और ना ही वह सपना छोड़ा कि एक दिन उनको हिंदी की लोकप्रिय कथाधारा का सबसे बड़ा लेखक बनकर स्थापित होना है। इस आत्मकथा में उनके उस संघर्ष की कथा है। यही नहीं, उन्होंने अपने समकालीन लेखकों ओम प्रकाश शर्मा, वेद प्रकाश काम्बोज को जिस तरह से याद किया है वह काबिल तारीफ है। यह उनके, उनकी आत्मकथा का पहला खंड है जो उनकी युवावस्था तक की कहानी बताता है। जाहिर है अगले दो खंडों में यह कहानी और आगे चलेगी, लेकिन मैं यह कहूँगा कि सुरेंद्र मोहन पाठक की तरह हर लेखक को संघर्ष से नहीं पीछे भागना चाहिए। सफलता रातों रात नहीं मिलती। सुरेंद्र मोहन पाठक ने बहुत ईमानदारी से अपनी आत्मकथा में अपने प्रिय लेखक के रूप में कृष्ण चंद्र को याद किया है, राजेंद्र सिंह बेदी को याद किया है और उन्होंने बहुत ही ईमानदारी के साथ जब कृष्ण चंद्र के ऊपर वो लिख रहे थे तो बहुत ईमानदारी के साथ उन्होंने लिखा है कि कृष्ण चंद्र एक महान लेखक हो सकते थे। ओ हेनरी और चेखव जैसी प्रतिभा का लेखक फुटपाथिया जासूसी उपन्यास लिखने लगा। जाहिर है अपनी विधा को खुद वो सवाल के घेर, सवालों के घेरे में खड़े कर रहे हैं। यह, यह आत्मकथा कई, कई अर्थों में बहुत ऐतिहासिक है, क्योंकि पहली बार किसी लोकप्रिय लेखक ने अपनी आत्मकथा लिखी है। और उस लेखक ने अपनी आत्मकथा लिखी है जो ज़ाहिर है सबसे लोकप्रिय लेखक तो नहीं रहा, लेकिन एक महान लेखक के रूप में वो हमेशा याद किया जाएगा। जी हाँ, जिस विधा में ओम प्रकाश शर्मा, वेद प्रकाश शर्मा, वेद प्रकाश काम्बोज जैसे लेखक हुए, उस विधा में, उस विधा को अपनी अंतिम ऊंचाई शीर्ष तक, अंतिम ऊंचाई तक ले जाने वाला लेखक सुरेंद्र मोहन पाठक ही रहा। सुरेंद्र मोहन पाठक ने जिस, उस उपन्यास धारा को जिसे फुटपाथिया, लुगदी कहकर कहकर मज़ाक उड़ाया जाता रहा, उसे घरों तक पहुंचाया, लोगों के बड़े बड़े बुक स्टोर तक पहुंचाया, बड़े बड़े प्रकाशकों तक पहुंचाया, हार्पर कॉलिंस से लेकर आज वेस्टलैंड उनकी किताब प्रकाशित कर रही है। ज़ाहिर है दुनिया के बड़े बड़े प्रकाशकों ने उनको हाथों हाथ लिया। और बिक्री के मानकों को छोड़ दीजिए, बिक्री तो बहुत होती है और बिकना कोई बहुत बड़ा पैमाना नहीं होता, लेकिन उस लिहाज से भी सबसे बड़े हैं। बस एक शिकायत मुझे इस किताब से है कि इसकी भाषा उन्होंने वही रखी है जो उनके लोकप्रिय उपन्यासों की भाषा रही है। मुझे उम्मीद थी कि इसमें उनकी कोई और भाषा मुझे देखने को मिलेगी। बाकी अगले दो खंडों का इंतज़ार है और अंत में इतना ही कहूँगा, I love you Surendra Mohan Pathak, आपने मुझे अपना मुरीद बना।